गाइज, आपने देखा होगा कि जब हम ज़्यादा समय तक पानी में रहते हैं तो हमारे हाथों की उंगलियों पर और पैरों की उंगलियों पर झुर्रियाँ या सलवटें पड़ जाती हैं। क्या आपने कभी सोचा है कि ऐसा होता क्यों है? अगर आप नहीं जानते हैं तो हम आपको बताएंगे। कुछ समय पहले साइंसदानों ने इसके कारणों को जानने के लिए एक रिसर्च की थी। यूके की एक यूनिवर्सिटी की रिसर्च के मुताबिक देर तक पानी में रहने से हमारे हाथों पैरों की उंगलियों पर झुर्रियाँ या सलवटें पड़ने की वजह हमारे शरीर या जिस्म की एक व्यवस्था है। मतलब हमारे जिस्म का एक निज़ाम है, एक सिस्टम है जिससे हमारे काम आसान होते हैं। साइंसदानों के मुताबिक हमारी स्किन मतलब त्वचा के अंदर एक सिस्टम इंस्टॉल है जो देर तक त्वचा के पानी के संपर्क में रहने की वजह से नसों को सिकोड़ देता है, जिसकी वजह से हमारे हाथों की उंगलियों और पैरों की उंगलियों पर झुर्रियाँ या सिलवटें पड़ जाती हैं। ये हमारे ज़िंदा रहने के लिए एक ज़बरदस्त इंतज़ाम है। इन्हीं झुर्रियाँ और सलवटों की वजह से हमारे हाथ गीले होने के बावजूद भी हमारे हाथों की पकड़ कमज़ोर नहीं पड़ती है और इन्हीं सलवटों की वजह से हमारे पैर भीगे होने के बावजूद भी हम फिसलने से बच जाते हैं। गाइस, जब साइंसदानों ने एक एक्सपेरिमेंट किया, वो कुछ यूँ था कि जब उन्होंने एक टीम को पानी में भीगे संगमरमर के कुछ टुकड़े दिए तो उस टीम को वे टुकड़े उठाने में बहुत मुश्किल हुई, क्योंकि संगमरमर के टुकड़े उनके हाथों से बार-बार फिसल रहे थे। लेकिन बाद में जब उस टीम के सारे लोगों के हाथों को 30 मिनट तक पानी में भिगो दिए गए और उनके हाथों में झुर्रियाँ सिलवटें पड़ गई, तो जब दोबारा उनसे वो संगमरमर के गीले टुकड़े उठवाए गए तो उस टीम के सारे लोगों ने बड़ी आसानी से वो गीले संगमरमर के टुकड़े उठा लिए। कमाल है ना गाइज। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।